Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So guys, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पोर्टल हाइपरटेंशन। पोर्टल हाइपरटेंशन यानी कि हाइपरटेंशन का मतलब हमें पता है कि ब्लड प्रेशर का इंक्रीज हो जाना। पोर्टल मतलब जो पोर्टल वेन है उसमें जो ब्लड प्रेशर, ब्लड का जो प्रेशर हो जाता है वो हाई हो गया है, इंक्रीज हो गया है, तो उसको हम कह, कहते हैं पोर्टल हाइपरटेंशन। अब ये किस वजह से हो सकता है, इसमें क्या होता है, देखो high blood pressure in portal vein, portal vein में जो ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है that is portal hypertension. Obstructed blood flow through damaged liver results in increase BP throughout portal venous system. जब भी, अ, कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन होती है ब्लड फ्लो में, यानी कि मान लो लीवर में कोई डैमेज हो गया है तो ब्लड फ्लो में क्या हो रही है, ऑब्स्ट्रक्शन हो रही है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, हमारा जो बीपी है वो पूरी पोर्टल वेनस सिस्टम जो है उसमें इंक्रीज हो रहा है, तो वो क्या होता है, पोर्टल हाइपरटेंशन होता है। और इसका साइड इफेक्ट क्या है, सिरोसिस हमें इसकी वजह से देखने को मिलता है। उसके बाद मेजर कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं, दो होते हैं, असाइटस और वेराइसिस। ये वर्ड हमने पहले भी सुने हैं और हम जो है डाइजेस्टिव सिस्टम में ये वर्ड्स आगे भी सुनते हैं कि अराइसि, वेराइसिस क्या होता है और असाइट्स क्या होता है। तो असाइट्स का मतलब होता है जो फ्लूइड एक्यूमुलेट हो जाता है हमारी एब्डोमिनल कैविटी में, तो उसके लिए हम शॉर्ट फॉर्म यूज़ करते हैं, यानी कि एक शॉर्ट वर्ड यूज़ करते हैं असाइटस। उसके बाद वेराइसिस क्या होता है, जो भी हमारे वेनस ड्रेन, जो पोर्टल सिस्टम में जो भी हमारी वेन्स ड्रेन होती हैं उन सब में जो, अ, प्रेशर है वो इंक्रीज हो जाना, एलिवेट हो जाना। Elevate pressure transmitted to all veins that drain into portal system, यानी कि जो एक कैसा, अ, प्रेशर जो है ट्रांसमिट होगा उन वेन्स में, बहुत ज़्यादा एलिवेट होगा, वो जो प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा हाई होगा, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं कि क्या-क्या इटियोलॉजी होती है, क्या-क्या पॉजिटिव फैक्टर्स होते हैं जिनकी वजह से हमें पोर्टल हाइपरटेंशन देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले आता है पोर्टल वेन थ्रोम्बोसिस। जो हमें पता है कि थ्रोम्बोसिस यानी कि क्लोट या फिर हम कह सकते हैं एक सिस्ट का एक तरीके से फॉर्मेशन हो जाना, थ्रोम्बस का फॉर्मेशन हो जाना। तो अगर पोर्टल वेन में थ्रोम्बोसिस है तो वो एक रीज़न हो सकता है। एब्डोमिनल ट्रोमा हुआ है, कोई एब्डोमिनल में चोट लगी है, हम गिर गए हैं स्टमक की साइड, या हम कहते हैं पेट के बल अगर हम गिर गए हैं, बहुत ज़्यादा अगर हमें लग गई है तो एब्डोमिनल ट्रोमा उस केस में हो सकता है। कंजेनाइटल हेपेटिक फिब्रोसिस है, यानी कि किसी को बर्थ से जो है हेपेटिक फिब्रोसिस की प्रॉब्लम है तो उसको हो सकता है। उसके बाद अगर कोई ड्रग्स कंज्यूम करता है तो उसको हो सकता है। लीवर सिरोसिस इसका साइड इफेक्ट भी है और इसका कोज भी है कि अगर सिरोसिस हो रहा है तो उस केस में भी हमें पोर्टल हाइपरटेंशन देखने को मिल सकता है। उसके बाद पॉलीसिस्टिक लीवर डिजीज़ के केस में भी हमें क्या है, पोर्टल हाइपरटेंशन इसकी वजह से भी हमें देखने को मिल सकता है। अब Risk factors क्या-क्या होते हैं, सिरोसिस, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर अगर किसी को है, या आर्टरियोवेनस मालफॉर्मेशंस हैं, यानी कि जो आर्टरीज और वेन्स होती हैं उनकी कोई मालफॉर्मेशंस हो रखी हैं, तो उन सब की वजह से जो है ज़्यादा रिस्क होता है पोर्टल हाइपरटेंशन होने का। फिर हम बात करते हैं इसकी pathophysiology की।
कोई भी इन्फेक्शन है, कोई ड्रग्स हम ले रहे हैं, कोई ट्यूमर है या ट्रोमा हो गया लीवर को, या लीवर जो है इन्फ्लाम्ड हो गया यानी कि इन्फ्लामेशन हो गई है लीवर्स की, उस सब की वजह से क्या होता है, जो हमारे लीवर के सेल्स हैं वो डैमेज हो जाते हैं। लीवर के सेल्स डैमेज हो जाते हैं तो वो ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करते हैं ब्लड फ्लो में, और जो कैपिलरीज है, increase capillary pressure obstructed of venous blood flow, जो वेनस ब्लड फ्लो हो रहा है उसमें जो ऑब्स्ट्रक्शन आ रही है उसकी वजह से जो कैपिलरीज है उनका प्रेशर इंक्रीज हो जा रहा है, जिसकी वजह से हमें पोर्टल हाइपरटेंशन देखने को मिलता है और इसोफेजियल वेराइसिस जो है हमें देखने को मिलता है। उसके बाद पोर्टल हाइपरटेंशन होता है, उसके बाद जो सर्कुलेटरी आर्टेरियल ब्लड वॉल्यूम है वो डिक्रीज़ हो जाती है, डिक्रीज़ आ जाता है उसमें, उसकी वजह से हमें तीन फेज़ देखने को मिलते हैं। सबसे पहले जो हमारा रेनिन एंजियोटेंसिन है वो एक्टिवेट हो जाता है, जो हमारे बीपी को जो है कंट्रोल करने का काम करता है बॉडी में, ठीक है। उसके बाद एक्टिवेशन हो जाता है जो हमारा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम है उसका, और जो हमारा एक्टिवेशन हो जाता है एडीएच यानी कि एंटी डाययूरेटिक हार्मोन का। अब जो नर्वस सिस्टम जो हमारा एक्टिवेट होता है सिंपैथेटिक, उसकी वजह से क्या होता है, जो हमारा कन्वर्जन होता है एन ए और एच टू ओ का वो वहाँ पे होता है। उसके बाद जो शिफ्ट होता है फ्लूइड का वो होता है इंट्रावेस्कुलर सिस्टम टू पेरिटोनियम, यानी कि जो फ्लूइड है वो इंट्रावेस्कुलर सिस्टम से पेरिटोनियम की तरफ जाता है और उसके बाद हमें क्या है एट लास्ट असाइटस जो है हमें देखने को मिलता है। फिर हम बात कर लेते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस की, तो इसमें हमें फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस देखने को मिलेगा, जॉन्डिस देखने को मिलेगा, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, ठीक है, जो प्लेटलेट काउंट होता है हमें वो डिक्रीज़ होता हुआ मिलेगा, ठीक है, अम्बिलिकल हर्निया जो है वो देखने को मिल सकता है और गाइनोकोमेस्टिया जो है हमें देखने को मिल सकता है एज अ क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस या sign and symptoms of portal hypertension. उसी के साथ साथ अगर देखो एब्डोमिनल ट्रोमा वगैरह हुआ है तो हमें एब्डोमिनल पेन देखने को मिल सकता है, ठीक है, अगर हम कोई ड्रग्स ले रहे हैं तो उसका साइड इफेक्ट होएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या है हमें as a sign and symptoms देखने को मिल सकती हैं पोर्टल हाइपरटेंशन की। हम इसको डायग्नोज कैसे करेंगे, ब्लड टेस्ट करा सकते हैं, डॉपलर अल्ट्रासाउंड करा सकते हैं, ठीक है, लीवर का बायोप्सी कर सकते हैं कि वहाँ पे कोई ट्यूमर वगैरह तो नहीं है, एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड करा सकते हैं, सीटी स्कैन करा सकते हैं और हेपेटिक वेनोग्राफी करा सकते हैं, यानी कि लीवर की जितनी भी वेन्स हैं हम उनकी ग्राफी करा सकते हैं कि उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। फिर हम बात कर लेते हैं मैनेजमेंट की। तो अगर हम बात करते हैं मेडिकल मैनेजमेंट की तो हम उसमें बीटा ब्लॉकर्स दे सकते हैं, विटामिन के के सप्लीमेंट्स दे सकते हैं या विटामिन के दे सकते हैं, ठीक है, वैसोप्रेसिन दे सकते हैं और डायूरेटिक्स जो ड्रग्स होती हैं हमारी हम वो जो है दे सकते हैं। फिर हम बात करते हैं सर्जिकल Treatment की, तो इसमें हम क्या है पैरासेंटेसिस कर सकते हैं, उसके साथ साथ पेरिटोनियोवेनस जो शंट है हम उसका यूज़ कर सकते हैं, वो डाल सकते हैं।
कॉम्प्लिकेशंस की बात करते हैं कि अगर हमें पोर्टल हाइपरटेंशन हो गया तो उसकी वजह से हमें क्या कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिल सकती हैं। तो सीरियस किडनी प्रॉब्लम हो सकती है, इंटरनल ब्लीडिंग हमें देखने को मिल सकती है, साथ के साथ जो फ्लूइड है वो बिल्डअप हो सकता है स्टमक में, यानी कि हमें असाइटिस देखने को मिलता है, जो अभी अभी हमने pathophysiology में भी डिस्कस किया है कि एट लास्ट क्या होता है, जो हमारा फ्लूइड है वो शिफ्ट होता है इंट्रावेस्कुलर से पेरिटोनियम की तरफ, जहाँ पे हमें उसकी वजह से क्या असाइटिस देखने को मिलता है।